बारत माता की, बारत माता की, मेरा प्रतान मंत्री जी को, कोटी कोट नवन वन्न, मैं बुलन सर्द लोक सवासेत के ग्राम कुमर पर भूत संक्या दोसो साथ से विपिन कुमार राघब बोल रहा हूँ, मेरा प्रदानमंत्री जी से सवाल है कि भाजपा के बूत इस तरके कार करता को कैसा होना चाहिए आपके जैसा होना चाहिए आपने खड़े होते ही भारत माता की जय का नारा किया बाद यही काम हम लोगों का है हमारी भारत मा का जैजेकार बाद यही सपना यही संकल्प और आपने उसी से बात की शुरुवात की और उसी सुनकर गई मरा तो मन प्रसंद हो जाता है देखिए आप बेटी आराम से मैं बात बताता हूँ सबको सुनने को मुका मिलेगा देखिए बुत्त स्थर्थ का कार करता पार्टी की महत्वपुन नीव होता है और भाजपा का तो यह सोभाग्य है कि हमारे पास लाखों करोणों की संख्या में महनत का समर्पीत निश्वार्थ कार करता है जिनोंने अपने खून पसीने से इस पार्टी को सीचा है और अपने बुत्त को मजबूत बना करके रखा है और इसलिए सबसे पहली जिम्मेवारी मेरा बुत्त सबसे मजबूत आज अगर भाजपा इतने सारे चुनाओं में जीत हासिल कर रही है तो ये इन कार्यकरताओं के कठोर परिश्णम का समर्पन का और संकल्प का ही परणाम है पहले चुनाओं के दोरान कार्यकरताओं को जो जिम्मेदारियां दी जाती थी आजकल तो उसमें भी अनेक बडलाव आये हैं नहीं नहीं चीजें जुड़ी हैं एक समय था जब कार्यकरताओं को दिवारों पर पोस्टर चिपकाने घरगर जाकर पार्ट्री का प्रचार कर प्रसार करने के जिम्मेदारी दी जाती थी उस समय जन समार्थन जुटाने के ये भी तरीके थे लेकिन हम समय ऐसा आया है कि घरगर तो जाना ही जाना है पोस्टर भी तो लगाने ही लगाने है लेकिन अब हर एक के मोबाइल फोन पर भी पोस्टर पहुंचाना है फोस फेस्बुक के लिए ट्वीटर के लिए वाटसब के लिए नजने पोस्ट भी बनाने पड़ते हैं हमें चुना प्रचार के नए और पुराने दोनों ही साधनों को साथ लेकर के चलना पड़ेगा एक कार करता होने के नाते हमें जानकारियों के सबन में अपडेटेड भी रहना चाहिए विश्वयों की पूरी जानकारी होनी चाहिए बारिक से बारिक जानकारी होनी चाहिए चीजें लिख करके रखनी चाहिए वरना छूट जाती है और मुझे अच्छा लगा आज कल तो मोबाइल फोन पर गाउं गाउं के लोग भी लिखने लग गए हैं कभी कभी बड़ा मजाग उड़ता है कि पिछले दिनों एक वीडियो बहुत वाइरल हुआ था एक पार्टी के कार करता किसी बात पर धरना प्रदसन कर रहे जुटे से खुम नारे बाजी मोदी हाय है मोदी हाय है चल रहा था वहां कुछ निस्पक्ष मीडिया के लोग पहुँच गए उन्होंने जो लोग आये थे उनसे बात्चित करने शुरू कि प्रस्ण पूछना शुरू किया और पूछा भाई किस बात को लेकर प्रदसन कर रहे हो और आप हैरान हो जाए कि सन्ना ठा यह सारी भीड को पता ही नहीं था क्यों आये थे किस काम के लिए नारे दे रहे थे बस कुछ मालूम नहीं था और जैसे जैसे पूछने लगे लोगों की पोल खुलने लगी अधितर लोगों को न विशे की जानकारी थी नहीं उस प्रदर्शन का प्रयोजन बालूमता और लोगों की हशी के पात्र बन गए और इसलिए हमारी देश राज्य और स्थानिय मुद्दों के बारे में पक्की जानकारी होनी चाहिए और लोगों को भी बार-बार बताना चाहिए और बार-बार बताने से हमें भी बराबर याद रहता है और आप देखते हैं जो बाक्षन करने वाले लोग होते कुछ सुबह से साम तक एक ही बात के आंट प्रकार के आंखड़े बोलते हैं तो कोई उन पर भिरोसा ही नहीं करता है उनको तुरन बजपता चल जाता है जूट बोल रहा है और देखिए आज भी पक्ष कितना जूट बोल रहा है उनको लगता है कि जूट से गाड़ी चल जानकार या पाने का अनेक रास्ते मिल गये है अब जूट चलता नहीं है कि कुछ नेता तो जूट की मशीन की तरह हैं जब भी मूँ खोलते हैं धार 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 एके 47 की तरह बजूट ही निकलता शुरू हो जाता है ऐसे में आपको विपख्ष के जूट को भी जनता के सामने बेनकाब करना है और सरकार की योजनाओं को भी लोगों के बीच पहुचाना है इसके लिए आपको सरकार की योजनाओं की सही और 27 जानकारी भी होनी चाहिए इन सब के लिए आपके पास एक बहुत उप्योगी साधन है और वो है नरेंद्र मोधी एप इस एप को डाउनलोड करने से प्रदान मंत्री तो आपकी जेब में ही रहेंगे साथ ही आपको सारी खबरें सारे फैट्स और वोलेंटरिंग करने के अनेक अवसर भी एक ही जगर पर मिल जाएंगे मैं ज़रा बुलंद शहर से करकरताओं से पूछना चाहता हूँ आप में से कितने लोग हैं जिन्हों ने अपने मोबाइल फोन पर नरेंद्र मोधी एप डाउनलोड किया है ज़रा हाथ उपर करो मेरा सवाल सुनाई दिया सबको तो यह आगे जो बैटे उन्होंने नहीं किया है अच्छा नरेंद्र मोधी एप डाउनलोड नहीं किया चलिए ज़्यादा कारकरताओं ने किया है लेकिन जो पुरानी पीडी के लोग है साइद उनके लिए मुश्किल काम दिखता है अब जो लोग उसको देखते हैं क्या आप उसमें से खबरे आगे पहुंचाते हैं देखे एप पर एक सेक्षन है मस्ट रीड उस पर लिखा हुआ है मस्ट रीड रोजाना आपको पांच-दस ब्रीड उस पर बितानी चाहिए उसमें थे पांच-साथ-दस न्यूज पढ़ना चाहिए और 13-14 लेंग्वेज में वो मिल जाते हैं पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं है उनको आप बड़ी आसानी से अपने मित्रों के भी शेयर कर सकते हैं जो लोग दिन भर वाट्सअप वाट्सअप खेलने के आदी हैं इधर उधर फॉरवर्ड करते रहते हैं उनके लिए भी एक मज़ेदार सेक्शन वाट्सअप इट इस प्रकार का है वहाँ जाये ऐसे वीडियो इन्फो ग्राफिक्स मिल जाएंगे जिने आप बड़ी आसा ज़्मणी से फॉरवर्ड करते रहते हैं से अच्छा आफ मैंसे कितने लोगोंने कल के MSME प्रोग्रेम सुक्षप और लगू उद्योग के लिए जो प्रोग्रेम था उन लगू उद्योग के लिए मैंने जो गोशनाए की आप एसे कितने लोग है जिनोंने इन गोशनाओं को मुबाइल एब पर चेक करके अपने मित्रों को आगे पहुंचाए जड़ा हाद उपर करो तो देखिए बहुत लोगों ने करना चाहिए एब पर जाए आपको बारा गोशनाए उनके बारा वीडियो सब मिलेंगे नरेंद्र मोधी एब पर मीडिया कवरेज इन्फोग्राफिक जैसे कई शेक्षन दिखाई है आप उनको नियमित्रुप से देखते रही है इससे आपको कम समय में देर सारी सटीक जानकारिय मिलती रहेगी यही नहीं अब नमो एब पर मर्चनडाइज की फैसिलिटी भी जोड़ी गई है जो आपने सब टीशर्ट पहने न वो नमो एब से खरीदे गई दिखते हैं तो मुझे पता चला कि टीशर्ट कैप, नोटबूक जैसी अपनी पसंद की चीज़े खरीदने को लेकर लोगों में भरपुरुत साह है नमो एब पर डोनेशन की ववस्ता भी शुरू की गई है इस प्रकार करता न सिर्फ बढचर करकर डोनेशन कर रहे हैं बलकि औरों को भी प्रोसाइद कर रहे हैं रकम छोटी से छोटी क्यों हो पांच रुपया हो, दस रुपया हो लेकिन सब को भाचपा से जोड़ना हमारा प्रयाद भी होना चाहिए और संकल्प भी इस दंतरच से विशेश भियान आप लोग चलाएं गरगर जाकर के हर मतला से पांच रुपया दस रुपया उसमें मोदी अपके द्वारा डोनेट करवाईए आने वाले कुछ महिनों में कई महत्वपुन चुनाव होने वाले हैं आपके पांस हर बुद्ध कारकरता से जो 23 काम नियमित अप्रिक्षित है उसकी तो सुची होगी होगी उन 23 कामों की सुची के आगे अपनी और बुद्ध की प्रोग्रेस लिखिए और मेरा बुद्ध सबसे मजबूत इसी बात को ले करके आगे बढ़िए